Hello everyone, welcome to OrangeeBulbule. अगर आपका बेबी सिक्स मंथ्स का है या उससे बड़ा है और उसने सॉलिड फूड स्टार्ट कर दिया है तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ऐसे कौन-कौन सी फीडिंग प्रोडक्ट्स हैं जिनसे हमारे बच्चे की फीडिंग जर्नी इजी हो जाती है। तो आइए देखते हैं। बच्चा जब छः महीने का हो जाता है तो उसका अन्नप्राशन किया जाता है और उस टाइम चांदी की चम्मच, कटोरे, गिलास आते हैं जिसमें बच्चे को खिलाया जाता है। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनमें पहली तो आती है एक फीडिंग चेयर। अगर आपने बेबी के लिए एक फीडिंग चेयर ली है तो बहुत अच्छी है, क्योंकि बच्चा इसमें आराम से बैठ जाता है। इसमें एक बेल्ट होती है और पीछे इसमें कवर भी होता है जिससे उनको सॉफ्टनेस मिलती है। ट्रे पर डायरेक्ट भी चीज़ें हम दे सकते हैं, बच्चों को ऑफ़र कर सकते हैं खाने के लिए, क्योंकि ये डिटैचेबल होती हैं और ईज़िली वॉश हो जाती हैं। सेकंड प्रोडक्ट जो आप ले सकते हैं बच्चे के लिए वो है बिब। ये वाटरप्रूफ क्लोथ बिब है जो ईज़िली वॉश हो जाता है और कोई भी अगर इस पर दाग लगा हो वो बहुत आसानी से छूट जाता है। तो इनिशियल स्टेज पे तो मैं यही यूज़ करती थी, अब हम ये वाले बिब नहीं यूज़ करते कि मेरा बेबी अब बड़ा हो गया है तो अब हम ये वाले बिब नहीं यूज़ करते। अब हम इस टाइप के बिब यूज़ करते हैं जिसमें क्रम्ब कैचर भी हो, क्योंकि अब चीज़ें वो खुद से खाने लगा है तो चीज़ें गिरती हैं तो वो नीचे की जगह इसके क्रम्ब कैचर में गिरती हैं। और ये बहुत ही सॉफ्ट हैं, पीछे इसमें नेक के अराउंड आप इनको एडजस्ट कर सकते हैं। ये सिलिकन का है। इसके अलावा आप ले सकते हैं हैंकी, आपको ज़रूर रखने होते हैं साथ में जब भी आप बच्चे को फीड कराएं या खुद से खा रहा हो वो, तो ऐसे टॉवल वाले हैंकी ज़रूर रखें अपने पास, क्योंकि ये बहुत अच्छे से वॉश हो जाते हैं। अगर ये नहीं रखना चाहते हैं तो आप क्लोथ के हैंकी आप मलमल के बनवा सकते हैं, वो बहुत ही सॉफ्ट होते हैं। नेक्स्ट है निबल्स। ये बहुत ही अच्छे होते हैं अगर आपको फ्रूट देना हो बच्चे को कुछ या कोई वेजिटेबल देनी है बॉइल्ड फॉर्म में, तो आप इसमें रख सकते हैं, उसे दे सकते हैं और वो आराम से च्यू करता रहता है। ये इजीली वॉश हो जाते हैं। एक और बहुत ही यूज़फुल प्रोडक्ट है एक बाउल। इसमें आप बच्चे को मैश करके खिला सकते हैं चीज़ें, स्पून से ही मैश हो जाती हैं इसमें और बच्चे को आप फीड करा सकते हो तुरंत। अगर कहीं भी आप घूमने भी जा रहे हो, मैं हमेशा बनाना रखती थी उसको खिलाने के लिए, इजीली मैश हो जाता था और क्योंकि इसमें कैप भी है तो उसको आप कवर भी कर देते थे। स्पून भी बहुत ही अच्छी है, छोटी सी है, बच्चे के माउथ के लिए बहुत ही सूटेबल है।
जब हमारे बेबीज छोटे होते हैं सिक्स मंथ्स के, तो उनका मुंह भी बहुत छोटा होता है और उनके लिए स्पून्स भी हमें छोटी ही चाहिए होती हैं। अगर हम अपनी अपनी स्पून से खिलाने लगे तो बहुत बड़ी होती हैं, सारा सा जो खाना है वो भी गिर जाए और जो हम देना चाह रहे हैं वो खा भी ना पाए बच्चा। तो इस एज के लिए बहुत ही छोटी छोटी स्पून्स आती हैं और अब अनी इन स्पून से खाता है क्योंकि ये बहुत ही अच्छी है जिनको बच्चा आराम से पकड़ सकता है। ये बेबी हग की स्पून्स ली थी मैंने, वो अब इन्हीं को यूज़ करता है। नेक्स्ट है हमारा सिपी बॉटल्स। बच्चे को पिलाना सिखाना है खुद से तो सिपी बॉटल्स बहुत अच्छी हैं। सिपी बॉटल स्टार्टिंग में मैं एवेंट की यूज़ कर रही थी जिसका निप्पल बहुत ही सॉफ्ट था और बच्चे जब बड़े होते हैं उनके दांत आ जाते हैं तो वो उसको काट भी देते हैं। फिर मैंने ये दूसरी मंगाई बेबी हग की है जिसका पाउच जो है वो काफ़ी हार्ड है तो वो उनसे कटता नहीं है और ईज़िली वो पी लेते हैं। शुरू से ही आप ग्लास में अगर पिलाएंगे तो बच्चे को आइडिया नहीं होता है कि बच्चे को कितना पानी और कितना ऊपर करना है ग्लास, तो उसके चोकिंग हैज़ार्ड हो सकता है, उनको नाक में आँख में जा सकता है पानी। उसके लिए ये बॉटल्स बहुत अच्छी होती हैं। ये थ्री सिक्सटी मग है, ये भी बहुत अच्छा होता है बच्चों के लिए अगर आप उनको ट्रेनिंग दे रहे हैं। एक बहुत ही यूज़फुल प्रोडक्ट है। अगर आप जर्नी भी आपको करनी पड़ती हो अपने बच्चे को लेके तो गाड़ियाँ बहुत ही शेकी होती हैं, उस टाइम आपको खिलाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसमें एक स्पून लगी हुई है, बॉटल सिलिकॉन की है, बहुत ही ईज़िली साफ़ हो जाती है। और क्योंकि मुझे अपने बेबी को लेके जर्नी करनी पड़ती थी तो इसमें ईज़िली वो खा लेता था। ये एक मैंने बाउल लिया था जिसमें कि दो स्पून और फोक भी आया था साथ में, आराम से कवर हो जाता है। आप इसे कहीं लेके अपने बैग में छोटा सा डाल के भी चल सकते हैं अगर बच्चे को कहीं घुमाने फिराने लेके जा रहे हैं आसपास भी। इसमें चीज़ें आराम से रख लो, बंद कर लो, स्पून्स भी आपकी सेफ़ रहेंगी एक ही जगह सारी, तो उसके लिए बहुत ही अच्छा है बाउल। आप ऐसी बच्चे के लिए डिवाइडर प्लेट भी ले सकते हैं जिसमें अलग-अलग चीज़ें दे दें। बच्चों के लिए ऐसा फीडिंग सेट भी ले सकते हैं, इसके लिए अलग मैंने रिव्यू और हॉल वीडियो बनाई हुई है, उसको भी आप ज़रूर देखें। ये थे कुछ प्रोडक्ट्स जो आपके बेबी की फीडिंग जर्नी को बहुत इजी बना सकते हैं और अगर आप एक working mother हैं तो आपके लिए भी वीडियो बहुत यूज़फुल हो सकती है। अगर आपके बेबी ने सॉलिड फीडिंग स्टार्ट कर दी है या आप खुद से बच्चे को खिलाना चाहते हैं, सिखाना चाहते हैं, तो आप मेरी वीडियो खुद से बच्चों को खाना कैसे खिलाएं ज़रूर देखें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।